हेलो फ्रेंड्स दिस इज आइस्पिशिंग एंड वेलकम टू स्मार्ट एवरी दे प्यारे दोस्तों बीट सेकंड सेमेस्टर एकॉर्डिंग टू काइनपूर यूनिवर्सटी आपका जो थर्ड पेपर है शिक्षा के तकनिकी प्रिपेच यह जिसको आप ICT के नाम से भी ज आप इस कोशिं पेपर के माथम से आप यह समझ पाएंगे कि आपका जो टेकन लोजी का पेपर हैगा शिक्षा के तकनिकी प्रिपेच जो आपका तीसरा सबजेक्ट है सभी का कमपल सी सबजेक्ट है इसका कॉशन पेपर किस तरीके से आता है कोस्ट की लैंग्विज क्या रहती है, questions का label क्या रहता है, कौन साय से topics हैं, जहां से mostly questions पूछे जाते हैं, यह सारी चीज़ें इस question paper के माध्यम से आप समझ पाएंगे और उसी तरीके से फिर आप अपनी तयारी में भी लग जाईए, उसी तरीके के questions को अपना पढ़ाई कीजिए, ठीक है, आइए शुरू कर चुके हैं, computer को वरत्ताकार लूप से जोडने के लिए land में आहम तोर पा कौन सी topology का उपयोग किया जाता है, कौन सी topology तो वो बस topology प्यारी दोस्तों, कौन सी बस topology का उपयोग किया जाता है, option A यहां पर right हो जाता है, आगे बढ़ेंगे question paper है, बाकि आगे से हम लोग बीच बीच पचाप चाश कोर्शन करके उनको detail में समझ लेंगे, कौन सा परिवार, अग्रिम संगठन प्रतिमान से सम्मंतित है, कौन सा परिवार है, तो वहाँ सूचना संसाधन है, कौन सा परिवार माना जाता है, सूचना संसाधन का जो परिवार है, यह अग्रिम क्या होता है दिखाना शो करना ठीक है यह बहुत अच्छा कोशन है प्रदरश्ण विधी को माना जाता है यह शिक्षार्थी के अंद्रित होती है योगता आधारित होती है विशय के अंद्रित यह शिक्षक के अंद्रित होती है कौन सी होती है शिक्षक के अंद्रित कैसे क्य मात्र सामने बैट करके उसको देख सकते हैं, टीचर की बात सुन सकते हैं, अगर टीचर कोई प्रोजेक्ट उसके सामने दिखा रहा है, उसको समझा रहा है, तो यहाँ पर जो बालक है, वो मात्र सुरोता बन करके बैटे हैं, है ना, तो वो सुन रहे हैं, टीचर यहाँ पर इसलिए शिक्षक के अंदर इतिविती हो जाएगे next question कहता है सामोई invasion प्रतिमान वे शिक्ष्षक की भूमिका क्या है सामोई invasion प्रतिमान में सिक्षक की भूमिका होती पहले इसलिए योजनाएं विवस्थित करना इसलिए option A Right हो जाता है अभिक्रमित अनुदेशन की अवधारना पहली बार किसके द्वारा पेश की गई थी अभिक्रमित अनुदेशन की जो अवधारना है पहली बार कि गर बात करें तो वो है BF इसकिनर जिनके द्वारा पेश की गई थी इसके दोरा BF, इसके नर के दोरा पेश की गई थी, computer virus क्या है, देखे, computer virus की बात करें, तो एक दुर्भावना पूर्ण software है, जो अन्य प्रोग्रामों को दोहरा और संक्रमित कर सकता है, ठीक है, एक दुर्भावना पूर्ण क्या है, एक software ही है, लेकिन ये दूसरे जो programs हैं, जो applications हैं, उन पर ये अपना effect डालता है, उन पर ये अपना negative प्रभाव डालता है, option C right हो जाता है, अभी करमित अनुदेशन में शिक्षार्थियों में, उनकी प्रतिकरियां पर ततकाल प्रतिकरिया प्राप्त होती है, इसके माद्दिम से प्रतिकरिया प्राप्त होती है, ततकाल की बात कर रहा है, ततकाल प्रतिकरिया प्राप्त होती है, श्वय मुल्यांकन, quiz और अभ्यास के द्वारा, खुद मुल्यांकन करके quiz के माद्दिम से, exercise के माद्दिम से बच्चों को ततकाल प्रतिकरिया यहां पर प्राप्त हो जाती है, option C right हो जाता है, very good, LAN में network device है, तो वहां router network device का प्रियोग किया जाता है, इसलिए option C, इस question में right हो जाता है, कौन सा function आपको भविश्य में आसान पहुंच के लिए, एक website के पते को संग्रहित करने की अनुमती देता है, तो वहां bookmarking है, प्यारे दोस्तों, कौन सा function है, bookmarking function जो है, यह भविश्य में आसान पहुंच के लिए, एक website के पते को संग्रहित करने के अनुमती देता है, bookmarking है, किस अवस्था चरण में, निर्देश के बाद, सिक्षन और सीखने की प्रक्रियाने की teaching learning process का प्रतिबिम्ब आकलन और मुल्यांकन शामिल है, तो वहां है post active चरण, ठीक है, किस कर्मेशन प्रतिमान का प्रात्मिक लक्ष जो है, वहां है, चात्रों को व्याक्यान और पारंपरिक सिच्छन विद्यों के साथ प्रदान करना, ठीक है, चात्रों को व्याक्यान और पारंपरिक सिच्छन विद्यों के साथ में प्रदान करना, ये सामोही कर्मेशन प्रतिम श्वाविक श्रित और व्वेक्तिकतिक्यश्चा ऊपसनई इस दा राइट वन ओवर CEO Man का पूरा नाम क्या है मैंन का पूरा नाम visit täll रान च्रॉशन है कमप्यूटर रान क्या में हब क्या है हब जो है यह एक उपकरन है जो कई network को एक साथ जोड़ता है क्या करता है यह है एक उपकरन है एक tool है जो क्या करता है कई network को एक साथ जोड़ने का काम करता है इसलिए option numbers 1977 भी A right हो जाएगा STTP का पूरा नाम क्या है STTP का पूरा नाम होता है Hypertext Transfer Protocol Hypertext Transfer Protocol यह sdtp का पूरा नाम होता है आगे बढ़ेंगे कौन सी website domain उपसरग आम तOR पर इंगित करता है कि website एक सेक्षिक संस्थान दोरा प्रायोजित है तो वहाँ है .edu क्या है । edu सेक्षिक संस्थान के दोरा प्रायोजित की बात हो रहे हैं तो सैक्षिक संस्थान में हमारा .edu लगता है, ध्यान रखिएगा, HTTP एक प्रोटोकॉल है, जिसका उप्योग निम्र लिखित के लिए किया जाता है, किसके लिए किया जाता है, तो इसका उप्योग transmission के दौरान data को सुरक्षित रूप से encrypt करना, ठीक है, transmission के दौरान data को सुरक्षित रूप से encrypt करना, option B, right one over here, प्रियोजना विधी किस के दौरा निर्धारित की गई थी, तो सीधा सा option आपका WH Kilpatrick हो जाएगा, प्रियोजना विधी किस ने दी है, WH Kilpatrick ने, question कहता है, man आम तोर पर land की तुलना में एक बड़े भागौलिक छित्र को कवर करता है, और कई death को जोडता है, किसको जोडता है, ये कई शहरों या कश्बों को जोडने का काम करता है, प्रदर्शन विधी का मतलब यह होता है कि इसमें हम बच्चों को सामने चीजों को दिखा भी सकते हैं, व्याख्यान में यह है कि हम सिर्फ explain कर रहे हैं, ठीक है, और प्रदर्शन में यह है कि हम explain भी कर रहे हैं, सामने शो भी कर रहे हैं वो चीज़, इसलिए यह best option यहाँ पर हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, MIME का पूरा नाम क्या है, MIME का पूरूरूप होता है, बहुए देशी internet mail extension, बहुए देशी internet mail extension, option is the right one, URL का पूरा नाम क्या होता है, URL का पूरा नाम uniform resource locator होता है, uniform resource locator, ठीक option से यहाँ पर right हो जाता है, very good, next की बात करेंगे, निमलिकित में से कौन सी परियोजना, विधी की एक बिशिष्टा है, जो परियोजना विधी होती है, इसमें शातर स्वायतता और जिम्मेदारी के साथ काम करता है, ठीक है, जो भी project method होता है, उसमें सिक्षक इंदरिती है विक्सित तकनीक को क्या कहा जाता है, तो ऐसी तकनीक को मस्तिष्क उद्देलन कहा जाता है, क्या कहा जाता है, मस्तिष्क उद्देलन कहा जाता है, option A यहाँ पर right हो जाता है, question number 25 है आपके सामने, CAI का पूरा नाम कहा है, थेकि CAI का पूरा नाम होता है, मैं आपको बता द देता हूँ आप ध्यान भी रखेगा इसको computer assisted a double s i s t e d computer assisted instruction ठीक है instruction ओके यह होता है computer assisted instruction इसको हम कहते है computer शहायक अनोदेशन या फिर computer शहायतापराप अनोदेशन और जो university की तरब से answer seat आई थी उसमें इसका answer यह माना गया है गलत है और option इसका जो c है वो बेस्ट option है computer सहायक अनोदेशन या computer सहाय अनोदेशन यह c i का पूरा नाम हो जाएगा option c right हो जाता है हम आगे बढ़ते हैं software उपागमे कौन सा शामिल नहीं है तो software उपागमे overhead projector जो है यह software उपागमे शामिल लाइबा की लिखित सामगरी है ठीक है वीडियो प्रोग्राम है पारदर्सक वर्ष्टवें हैं यह सब हमारी software उपागमे के अंतरगत आ जाती है आगे बढ़ेंगे next question की बात करेंगे question कहता है द्रस सर्वे सामगरी का एक उदाहरन है द्रस सर्वे सामगरी हमा सबसे बेश दूरदर्सन है इसमें चीजों को हम सामने देखते भी है और सुनते भी है सेक्षिक तकनीक का अतातपर होता है कि कला और विज्ञान में मदस्ता होना कला और विज्ञान में एक सामानजस इस्थापित होना शिक्षा तकनीक का मुख्य रूप क्या है? शिक्षा तकनीक का मुख्य रूप होता है अभिकर्मित अनुदेशन, सिक्षन तकनिय की विवार तकनिय की यह सभी option यहाँ पे D जो है वो right हो जाएगा और हम बढ़ेंगे next question की तरफ very good, बहुत बढ़े है question बहुत बढ़े है क्या मतलब PYQ ही है सिक्षन का मुख्य तत्तो क्या होता है सिक्षन का मुख्य तत्तो है पाठ्यवस्तू और संप्रेशन दोनों ही चीजे teaching को बहुत effective बनाती है दोनों के बल पे ही teaching चलती है अगर communication अच्छा नहीं होगा तो फिर बालक आपको नहीं समझेंगे आपकी बात को नहीं समझेंगे इसलिए option number जो जी है वो यहाँ पे आपका right हो जाता है शैक्षिक तकनीकी का उद्देश क्या है देखिए ICT का उद्देश होता है सिक्षन और सीखने के तरीकों को विक्षित करना ठीक है teaching के जो teaching methods से उनको develop करना learning methods को develop करना यह सब इसके उद्देश होते हैं ठीक है option बी right हो जाता है Computer सहाथा प्राप्त शिचन से जीकों को कैसे लाँ पहुझाता है Computer सहाथा प्राप्त शिचन जो होता है वो teachers को किस तरीके से लाँ पहुझाता है तो इसमें जो है उनके प्रदारसन के आतना मुलयंकन को सक्षम करके विशाल जानकारी के प्रसारण की शुबिधा पतान करके जी बिल्कुल इसमें जो टीचर होता है वो computer के माध्यम से एक बड़ी जानकारी को जो है की बच्चों के सामने computer के माध्यम से आसानी से present कर देता है, शमय की बचत भी हो जाती है, इसलिए B और C option जो है, वो दोनों right हो जाते हैं, hardware तकनिकी की उत्पत्ती कहां हुई थी, hardware तकनिकी की जो उत्पत्ती है, वो भौतिक विज्ञान और अनुपरियुक्त विज्ञान के माध्यम से हुई थी, options में जो C है वो इकाई है, ये computer में data की सबसे छोटी इकाई का प्रतिन दित्तु करती है या मानी जाती है, कौन सा अनुदेशाप्तमक program, design, frame के अनुकरम का अनुसरन करता है, जिसमें एक production, prompt और release pattern शामिल है, तो वहां हमारा methodic अभिकरम हो जाएगा, कौन सा अभिकरम हो जाएगा, methodic अभ उप्योग नहीं किया जाता है, option B, right हो जाता है, संकेतों का उप्योग सही प्रतिक्रिया देने में मदद करने के लिए किया जाता है, तो संकेतों का उप्योग सही प्रतिक्रिया देने में मदद करने के लिए, यहां पे रेखी अभिकरमित अनुदेशन में भी किया जाता ह इसलिए option B और C दोनों यहाँ पर write हो जाते हैं इंटरनेट के शंदर्व में www का मतलब क्या होता है worldwide web होता है simple answer है आप सभी को पता होगा option A write हो जाता है अच्छा आपको हम बताते चलें कि हम paid content भी provide कराते हैं जो environment की class थी उसमें हमने आपको दिखा दे दिया था paid content का मतलब होता है कि आपको कुछ feast pay करनी होती है and complete notes आपको provide करा दिये जाते हैं उसके लिए आप हमें 9628182649 इस नमबर पर WhatsApp message के माद हमसे notes की information आप ले सकते हैं जिसमें आपको full topic wise content pyqs and short notes और जो question bank आते हैं जैसे आपका golden series हो गया easy notes हो गया यह सभी question bank भी आप तक पहुंचा दिये जाते हैं next है online सीखने की संदर्व में synchronous madhyam क्या संदर्वित करता है synchronous madhyam क्या संदर्वित करता है तो यह प्रसिक्षकों और छात्रों के बीच वास्तविक समय की बच्चत जो एक साथ हो रही है उसको संदर्वित करता है synchronous madhyam कहलाता है SWAYAM SHAM क्या है SHAM जो है यह मुफ्त online पार्ट करम प्रदान करने के लिए एक digital पहल की गई है SHAM option direct हो जाता है cable TV network एक उधारन है cable TV network जो है वहा man का ठीक है किसका man का एक उधारन माना जाता है जिसको हम metropolitan area network भी कहते है sectionic technique के मुख्य रूप क्या है तो sectionic technique में आपका अनुदेशनापन तक्नीकी भी आता है prosecution technique की भी आ जाता है section technique की भी आ जाता है यह सभी जो है वो sectionic technique के मुख्य रूप माने जाते है किसे computer का पिता कहा जाता है very simple question Charles Babes को computer का पिता कहा जाता है question है OHP overhead projector आम तोर पर डैश प्रदर्शित करने के लिए उप्योग किया जाता है तो क्या उप्योग किया जाता है तो इसमें इस्तिरिचित्र transparencies, motion pictures इन सभी चीजों का प्रयोग किया जाता है इन सभी का ध्यान रखा जाता है आगे बढ़ेंगे निमनलिखित में से कौन सा virtual कक्षा कक्ष का एक मंच नहीं है तो वहाँ है whatsapp ठीक है बाकी zoom, google, classroom, model ये सभी virtual कक्षा के मंच है लेकिन what's up इन सबसे अलग हो जाता है option D, right है निमनलिखित, निमनलिखित में से कौन सा इसके focus और अभिविन्याष्ट के शंदर्वे में शिक्षा परक्रिया पर सैक्षिक तकनेकी के प्रभाव का वर्णन करता है कौन करता है भाया तो इसमें एक शात्र के अंदर्वे दिश्टिकोन पर जोड़ देना यह भी इसके में include हो जाता है सामगिरी वित्रण और पहुँच को प्रात्मिक्ता देना यह भी इसमें इस प्रभाव का भी वर्णन करता है विशित शिक्षण उधेशियों को पूरा करने पर ध्यान के अंदर्वेत करना तो यहाँ पर जो आपके तीनों आप्शन वहार रइट हो जाता है कॉन से घटक शिक्षण प्रक्रिया के मुखे तक तो बनाते हैं कॉन से घटक हैं तो इसमें आपके शामगरी है शंप्रेशन है, कॉमुनिकेशन जिसको कहते हैं, शिक्षन सायक सामगरी है, यह सभी जो घटक हैं, यह सिक्षन प्रक्रिया के मुक्त तत्व बनाते हैं, आप्शन डी यहां पर राइट हो जाता है, यहां पर यहां पर ओनलाइन के लिए दूरस्त शिक्षा, मुक्त सिक्षा के लिए, दूरस्त शिक्षा और अनुदेशन इन सभी के उदेश्चे के लिए किया जाता है, इसलिए और जुड्डी है वहां राइट हो जाएगा, विक्तियों के बीच जानकारी, विचारों या भावनाओं को इस्थानांतरित करने की प्रिकरिया को क्या कहा जाता है तो इसको संप्रेशन कहा जाता है क्या कहा जाता है संप्रेशन कहा जाता है निर्मने लिखित में से कौन सा एक भौतिक संचार बाधा का एक उधारन है तो वहाँ है देखे भौतिक संचार बाधा का उधारन क्या माना गया है एक कमरे में खराब रूर्षनी जो है ये भौतिक संचार बाधा का उधारन माना गया है Option C, Right हो जाता है, अनुदेशन का अर्थ क्या होता है, अनुदेशन का अर्थ होता है सीखाना, सिखाना, जानकरी पतान करना और सीखना, यह सबी अनुदेशन के अर्थ होते हैं, Option D, Is the right one in this question, आजे चलते हैं, अनुदेशन के द्वारा कौन से उद्देश से प्राप्त किये जा सकते हैं बाकि जैसे इन करेंगे तो उसमें हम सीज़ों को वेधवा तरीके से समझा देंगे लेकिन एक एक शब्द उसमें हम क्या करेंगे क्स्प्लेंट करेंगे त्वित्लेंगे अज सिर्प iq को कुम डिसकॉस कर रहे हैं ये समझाने के लिए कि इस तरीके से कोशन पेपर आपका आया था निम्न लिखित में से कौन सी विशेष्टा e-learning से जुड़ी हुई है ये लर्निंग से कौन सी जुड़ी है तो देखे लचीला पन ये जो ऐसा होता है कि लचीला पन होता है जब चाहें क्लास बंद कर सकते हैं लागत पर बहुत शीलता होती है खुला वातरन होता है ये सभी जो है वो e-learning से जुड़ी विशेष्टाएं है सूचना तक ने की यानि की आईटी अधिनियम दो हजार कब लागू हुआ था आईटी अधिनियम जो है यह 17 अक्टूबर 2000 में लागू हुआ था आप्शन ए राइट हो जाता है आधुनिक मीडिया सिक्षा के जनक की रूप में कौन जाना चाता है आधुनिक मीडिया सिक्षा के जनक की रूप में एडगर डेल को जाना जाता है किसको जाना जाता है एडगर डेल को जाना जाता है निमलिखित में से कौन सा e-learning की बाधा को दरसाता है e-learning की बाधा को दरसाने का काम समयबध कारिकरम है यहाँ पे ठीक है समयबध कारिकरम e-learning की बाधा है चलिए आगे बढ़ते हैं email शब्द का पूरा नाम क्या है email शब्द का पूरा नाम आप सभी को पता होगा इसको हम electronic mail कहते हैं क्या कहते हैं electronic mail कहते हैं ठीक है inflipnet का पूरा नाम क्या है inflipnet का पूरा नाम होता है सूचना और पुस्तकाले network इसको कहते हैं inflipnet का पूरा नाम सूचना और पुस्तकाले network होता है इसको inflipnet को English में information and library network भी कहा जाता साइस से option number भी right है विक्तिगत पूर्वा ग्रहों दिश्टिकोणों और भावनात्मक आवस्थाओं में कौन सी संप्रेशन बाधा उत्पन होती है कौन सी संप्रेशन बाधा तो यहां पर मनोवैग्यानिक जो संप्रेशन बाधा है वहाँ उत्पन होती है आगे बढ़ेंगे next question मिलेगा text, graphics, ध्वानी, animation, आदी की संयोजन को dash कहा जाता है क्या कहा जाता है तो इसको multimedia उपागम कहा जाता है क्या कहा जाता है multimedia उपागम कौन सा सिध्धान्त computer सहायक अनुदेशन की new बनाता है कौन सा सिध्धान्त है तो वहाँ क्रिया प्रसूत अनकूलन सिध्धान्त computer शायक अनुदेशन की new बनाता है इमने लिखित में से कौन सा जनसंचार का पारंपरिक रूप नहीं है कौन सा नहीं है तो इसमें जनसंचार का जो पारंपरिक रूप है वो कौन सा नहीं है social media ये पारंपरागत रूप नहीं है ये तो अभी आया है ये तो नया है ठीक है बागी दूर दरसन सद्दियों से चला रहा है, रेडियो चला आ रहा है, समाचर पत्र चला रहा है, Social Media नया है, यह पारंपरी रूप नहीं है, Media साक्षरता शब्द किश को शंदरभित करता है, मेडिया साक्षर्ता सब्द जो है वो यहाँ पे मेडिया संदेशों और उनके प्रभाव का मात्पून, विसलेशन और समझ को शंदर्वित करता है इसलिए option number B right हो जाता है फ्लैंडर्स की अंतहक्रिया विसलेशन तकने की जो कक्षा में सिछन सीखने की इस्ति का विसलेशन करने के लिए एक प्रतिकरिया तंत की रूप में उप्योग की जाती है मिक रूप से मानती है क्या मानती है तो यह जो है वो सिछकों और छात्रों का मौके का है विवहार ठीक है ओके option C right हो गया निमलिखित में से किस रणनीती में सिछन विवहार को संसोधित करने में उनकी प्रभाव सिलता का समर्थन करने वाले अनुसंधान प्रमान है simulated सिछन पद्दतियां है या समेदन सिलता प्रसिछन कारकरम क्या हो जाएगा तो इसमें हमारा यह दोनों नहीं है option C अन्ताकरिया विसलेशन प्रक्रिया है ठीक है इसमें इस रणनीती में सिछन विवहार को संसोधित करने में उनकी प्रभाव सिलता का समर्थन करने वाले अनुसंधान प्रमान है question कहता है फ्लेंडर्स के अंताकरिया विसलेशन में डैश भाग सिक्षकों की गतिविधी पर आधारित है कहां से लेकर एक से 7 तक का जो भाग है वो सिक्षकों की गतिविधी पर आधारित है सिक्षन के तरीके में मुख् thoroughp से सामिल है क्या सामिल है तो इसमें आपका प्रसिक्षन, अनुदेशन, कंडिशनिंग, मतारोपन ये सबी जो है सिक्षन के तरीके में मुख्यूरूप से इंक्लिवड हो जाते हैं उसमें सामिल भी है क्योशन कहता है संप्रिशन शब्द किस भाषा से लिया गया है संप्रिशन जो शब्द है ये हमारा लेटिन भाषा से लिया गया है communication ठीक है सिख्षारतियों के लिए muxh का प्रात्मिक लाप क्या है सिख्षारतियों के लिए muxh का प्रात्मिक लाप है लागत प्रभाँसील्दा और सामर्त जो आप इसको detail में समझेंगे तभी आप समझभाइगे concept को निमलखित में से कौन सा एक लोगपरी वेब ब्राउजर नहीं है तो अब यह Microsoft Word जो है यह लोगपरी वेब ब्राउजर नहीं है option D, write हो जाता है तकनी की शब्द किस ग्रीक भार्षा के शब्द से लिया गया है तो जो तकनी की शब्द है यहाँ टेक्नो कोश ग्रीक भार्षा के शब्द से लिया गया है option B, यहाँ पर write हो जाता है कौन सा तत्त व्यवस्थित तरीके से व्यवहार या विश्वासों के जान बूझ कर आकार देने से जुड़ा हुआ है तो वहाँ हमारा प्रसिच्चन भी है, सिच्चन भी है और कंडीशनिंग और मतारोपन भी यह तीनों ही जो हैं तत्त व्यवस्थित तरीके से व्यवहार या विश्वासों के जान बूझ कर आकार देने से जुड़े हुए है option D, write हो जाता है नियुमे लिखित में से किस वर्स में पहला रेडियो का अरकरम प्रसारित किया गया था या पहला रेडियो का अरकरम 1923 में प्रसारित किया गया था 75 नमर question कहता है MOOC का पूर्ण रूप क्या है तो MOOC का पूरा नाम होता है Massive Open Online Courses Massive Open Online Courses कौन सा वेब ब्राउजर Microsoft द्वारा विक्षित किया गया है और Windows Operating System में Default Browser है कौन सा है तो वहाँ Microsoft Edge है Microsoft Edge option D, write हो जाता है अभी करमित अनुदेशन की उत्पत्ती किस के साथ जुड़ी हुई है अभी करमित अनुदेशन की उत्पत्ती शीखने का मनोविज्ञान सिड्नी अल प्रेसी सिक्षन मसीन इन सभी के साथ में जुड़ी हुई है option D, write हो जाता है बाहरी प्रोग्रामिंग किस के द्वारा सुरू की गई थी बाहरी जो प्रोग्रामिंग है क्या है प्रासिक्षन option A, write हो जाता है सैक्षिक तकनीकी छात्रों के लिए विक्तिगत रूप से सीखने के अनुभवों की स्विधा कैसे प्रदान करती है तो यह विक्तिगत आवश्यक्तों के अनुरूप अनकूली सिक्षन मंच प्रदान करके श्विधा प्रदान करती है option A, write हो जाता है निमनलिक्षित में से कौन सी समस्या समाधान में बाधा नहीं है तो यह अंतरदश्टी जो है यह समस्या समाधान में बाधा नहीं है क्योंकि यह positive चीज़ जब आप अंतरदश्टी से सोचेंगे जब आप इमेजरेसन करके सोचेंगे तो आपकी समस्या समाधान हो जाएगा चलिए आगे बात करेंगे वेब ब्राउजर, वेब साइटों तक पहुंचने और प्रदार्शित करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उप्योग किया चाता है तो वहाँ जो प्रोटोकॉल है हमारा वो स्टी टी पी है कौन सा प्रोटोकॉल है स्टी टी पी है साइट का पूर्ण रूप क्या है साइट का पूर्ण रूप होता है सैटेलाइट इंस्ट्रक्शनल टेलिविजन एक्सपरिमेंट site का पूरा रूप है क्या सामिल है तो इसमें निदान, धारना, क्रिया और प्रतक्रिया ये सभी शामिल है कोईशन कहता है कौन सी ब्राउजर में एक गोपनियता सुविधा है जो वेब साइटों को उप्यूब करता हो की online गत्विधियों को ट्रैक करने से रोकती है वहा कौन सी है तो वहाँ है incognito mode incognito mode है चालिए land का पूरा नाम क्या है land का पूरा नाम है local area network land का पूरा नाम local area network है man को किसकी तुलना में बहता data transfer गती और कम विलंबता प्रदान करने के लिए design किया गया है किसके लिए design किया गया है तो इसको जो है वाइड डबलू एन याने कि wide area network के लिए design किया गया है option b right हो जाता है some pressure प्रक्रिया में encoding संदर्भित करता है some pressure प्रक्रिया में encoding जो है इसका मतलब है संदेश को शब्दों प्रतीकों या संकेतों में प्रिवर्तित करना option c right हो गया very good some pressure में प्रतिपुष्टी की भूमिका क्या है देखिए some pressure में प्रतिपुष्टी की भूमिका कि अगर बात करने तो संदेश की पुष्टी और समझ प्रदान करना option c right हो जाता है w a n when का पूर्ण रूप क्या है when का पूर्ण रूप है wide area network wide area network किस परकार का कारकरा मानता है की सीखने में तूटियां होनी तैह है तो यहाँ शाखी अभिकरम है यह मानता है कि सीखने में गलतियां तो होती है निमनलकित में से कौन सा land में उपयोग किया जाने वाले एक पिशिष्ट संचरण माध्यम है तो वहाँ है उपगर है प्यारे दोस्तों क्या है किस चरण अवस्था में शिक्षक और चात्रों के बीच परतेक्ष जुड़ा और बातचीत शामिल है तो इसमें क्या सामिल है क्या हो जाएगा तो इसमें आपका इंट्राक्ट्व चरण जो है वो शामिल हो जाएगा इंट्राक्ट्व चरण शामिल हो जाएगा चात्र निस्क्रिय रहते हैं इसके लिए तो चात्र जो है वो व्याख्यान विधी में निस्क्रिय रहते हैं व्याख्यान विदिय में निस्करी रहते हैं सिक्षण के कितने स्तर हैं सिक्षण के 2-3 इस्तर हैं कितने सिक्षण के 3 इस्तर माने किया हैं बाकि जब डिटिल में समझाएंगे तो इसको clear कर देंगे WAN एक प्रकार का network है जो पुरदेश में फैला है वैन जो है ये एक बड़ा भागोलिक शेत्र है क्या है एक बड़ा भागोलिक शेत्र है लैन कंप्यूटर और उपकरनों को संसाधनों को साजा करने के नुमति देता है जिसे इंटरनेट कनेक्शन कहते है जिसे इंटरनेट कनेक्शन कहा जाता है वेवहार तकनीकी के आधार ह देविद ऐसु बेल के दवरा दिया गया शंप्रति उपलब्धी प्रतिमान जो हई यह जेरोम बूर्नर के दोरा option शी Right हो जाता है पेरे दूस्तों आज़ी क्लास में हमने explain नहीं किया सिर्फ आपको answer बता दिया क्यों कि यहाँ पी-वाई-क्यू है इसमें सिर्फ हम यह दिखाने कोशिच कर रहे थे कि इस तरीकी कोश्चन्स आएंगे और यह आपको इस तरीकी कोश्चन्स पढ़ने भी होंगे ओके आप क्यों क्लासे सापकी ICT की रहेंगे उनमें हम विद्वा तरीके से इस एक्स्प्रेंड करके आपको समझा देंगे चलिए क्लास के सब्सक्र, जिरू बता. और मैं जानता हो कि इसमें बहुत सारे एसे ऐसे पास्रिशTwर हैं जो आपको शम्स्ज नहीं आये उनके लिए मैं आपको अलगत। जब explain with explain classes कराएंगे तो आप समझ बाएंगे Thank you so much और हाँ, notes के लिए मत भूलिएगा 9628182649 यह number है, यहाँ पर WhatsApp message करके notes की detailed information ले सकते हैं